तरह काफी नगदी बरामदी हुई है तरोक रूपी की नगदी है जिसको लेकर कि काफी राजनेती चर्चा हो रही है और अरोग भी लग रहे दुट रहे हैं और क्या कहना है इसमें आपका पक्ष जाना जाता हूं कि सबसे पहले तो मैं अपना बेग्राउंड दे जता हूं, कि मैं तकरिबन 30-50 साल से सक्रिय रानेती में हूं, वच्रानेती में तो वन्हें सा 77-20 हूं, लेकिन मैं सक्रिय रानेती में मैं 30-50 साल दे हूं, और यह अप मेरा पहला ऐसा वर्दात हुआ मेरे साथ में, इसे मेरे दिल में काफी चोट पहुंची है, चूकि मैं हमेशा चाहता था कि मेरे पर कोई बिवाद नहा हूं, लेकिन आज बिवाद खाड़ा हो गया, तो मुझे मजबूरन अपना और अपने परिवार के बारे में मैं जनकारी देना चाहता हूं, मेरे बड़े भाई, सुप हम लोगों ने काफी कुछ बिकास का काम किया, लोज जगा में भी हम लोगों ने है, और जगह जगह, हम लोगों कुछ किया है, और हमारे पिताजी सुमर्य के राइ सहीव बलते ההूं, ओ, यो काफी गरिए का मदद करते थे, समय सेवा करते थे, और हम लोगों ने कॉलेज स्कूल काफी सारा खुला हम लोगों ने लेकिन आज इस तरह से जो हो रहा है तो मुझे काफी दुख पहुची है और मैं दावय के साथ कह सकता हूं कि जो पैसा बकड़ा है वो मेरा फर्म का पैसा है हम लोग सराब का पैसाए में तकरीबन हम सुचते हैं कि सौ साल से भी उपर हो चुका है के अगैं डाट उसकी सारी कारी मैं अपको दे दरा हूं पि इन सो साले में आप लोगों के शक निया काफी कुछ क्या काफी रिबनों दिया आज इस तरह से हो रहा तो पिंजे काफी चौट महंची है और मैं चाहता हूं विक आ के इस का मैं अपने तरफ से शेंख खुलाता कर लोगों को जैनकारी मिले और मैं दिल्ली में ही था आप लोगों से मिलना चाहता था लेकिन कुछ परचीती आइची आगई थी आप लोगों के सामने आने मुझे सरम महसुस हो रही थी और मैं रानिती छोड़ करके मैं अपने बिजनेस में भी नहीं जादे ध्यान देता था बिजनेस मेरे परिवार ओले करते थे और कभी कभार मैं पूछता था था बिजनेस के बारे में इस आपको आधिक तर समय में रानिती में ही अपना समय दिया है तो मैं कुछ चीज जो हों हो Press – अपनी इस तो परिवार में, है बड़ा कि बता ज़रा हूँ, क कुल कुल हो भह से सुनी तो हमétais पहला पांप है शुनका 길े, हमारा जो परिवार हमारा यह रूख दूराबाइ जघर मेंने के परिवार, आज है जभी हैं और हमारा सौ साल से भी उपर का जो कंपनी है या फिर पुराना यह बिजनेस है और हम यह जो कैस का जो पकड़ा गया है यह हमारे बैपार सराप से सम्मधित फर्मों का पैसा पकड़ा गया है हमारा परिवार पिछले सौ साल से अधिक से चलता आ रहा है तता हमारा जो भी कारोबार है वह बिल्कुर परदेशी है आपकी जनकार के लिए में बता दूब कि जो कैस पकड़ा गया है और सराप बिकरी के पैसा है जो कि सराप बैपार में सारा सेल कैस से होता है यह पैसा चल कलेक्चन था यह पैसा को कांग्रेस पार्टी तथा अन राजनेतिक दनों से इस पैसे का कोई संब्द नहीं है जो की चर्चा में आया है तो इसके बार में बता दर रहा हूं यह पून रूप से हमारे कंपनी का पैसा था और यह कैस का मैं जिकर किया वह आरा बेपार चलता डली आप चोगवी जानते हैं कि शराब जहां जहां भी बिजनेस होता हूं एक तो कैस का ही वीजनेस होता है तो है कैस हाई है हमरा और मैं हमारे पर लो हम नाम से हमारे है दुश्टोरे साहू यह तीनों फ़र्म हमारे रिष्टीदार के उनाइखु ते कि अलावे हैं हमारे और भी सारे रिष्यदार लोग है इनके नाम से भी है यह फर्म जलता है जहां तक BPDL की बात जैसा है कि अकबार मीडिया के माधम से दिखाया जा रहा है वह कैस जो बरामत नहीं हुआ है वहां पर जो कैस को लोग बुलते हैं कि काफी मातरा में कैस वह वहां वरावद हुआ हुआ हमारी वहां पर है वह तरह बनता भी है और वहां पर किसी तरह कोई भी कैस नहीं पकड़ा गया अब जो भी पैसा मेडिया के मादम से मेरा दिखाय जा रहा है वह सारा मेरा नहीं है या पैसा मेरे परिवार्त अन्म दिख फरवू का है तो मैं यही आपको जनकारी दे रहा हूं कि जो भी चीज आप मैं पढ़कर बता है वो बिल्कुल सथ है इसमें किसी तरह के भी कोई छीपाने वाली बात नहीं है आप इसको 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 भी मैं पूल रूप से मैं कन्फिडेंस के साथ कर रहा हूं कि इनकंटेक्स ने छापा मारा है तो इसकी सारे हिसाब किताब मैं हम लोगों को दूँगा है त्यूंकि अभी बहुत सारा चीज ऐसा हमको पता चला कि घरवाले से मैंने चर्चा किया तो पता चला कि अपैसा हम लोग के जैसे महुआ खरिकता है उसी से सराब बनता है इसका तो खर वो हमारे परिवारों वाले इनकंटेक्स के बीच का मामला हो परिवारों वाले इसका सफाई देंगे या पिर अपना जो भी चीज दिखाना वो इनकंटेक्स के सामने ही देंगे तो आप कुछ दिन और इंतिजार कीचे मैं और भी चीज पर आपके सामने आकर क्टפ कर दंदे कि क्टश्ते